Hi friends, my name is Ram, you are watching Ram Technical Trick YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं एक एप्लीकेशन का, that is tata neu app। और ये एप्लीकेशन क्या है एंड कैसे काम करती है, हम कैसे इसको यूज़ करेंगे, कैसे ऑफर्स को हम देखेंगे और बहुत सारी चीज़ें जो हैं मैंने इस वीडियो में बताई हुई हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी इस एप्लीकेशन के बारे में, कैसे आप इसको यूज़ करोगे इसके बारे में और कहाँ से आप इसको डाउनलोड करोगे, कैसे सेटअप करोगे। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं आपको इस वीडियो में मिलेंगी, तो स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को। And what is Tata Neu app? Actually it is a super app जहाँ पे आप क्या कर सकते हो, टाटा की जितनी भी डिजिटल uh, या फिर कमर्शियल सर्विसेज हैं उनको एक्सेस कर सकते हो। एंड जहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको बहुत सारे कैटेगरीज uh, मिलेंगी, उन पे बहुत सारे डिस्काउंट्स मिलेंगे, ऑफ़र मिलेंगे, जिनके थ्रू आप क्या कर सकते हो, उनका लाभ उठा सकते हो। सो uh, ये एक एप्लीकेशन है जहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले चीज़ uh, अपनी, अगर आपको ग्रॉसरी का सामान करना है, इलेक्ट्रॉनिक्स का करना है, होटल बुकिंग करनी है, uh, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी कैटेगरीज हैं। जब मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करूँगा तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सो अब हम अपने फ़ोन पे चलते हैं, डाउनलोड करते हैं इस एप्लीकेशन को और मैं आपको बताता हूँ कहाँ से इसको डाउनलोड करना है, कैसे आप इसको सेटअप करोगे, कैसे अपनी प्रोफाइल सेट करोगे और कैसे फिर आप आगे चीज़ें करोगे, ठीक है। सो चलते हैं अपने फ़ोन पे। सो, सबसे पहले चलते हैं प्ले स्टोर पे और यहाँ पे सर्च करेंगे हम tata Neu. और ये जो एप्लीकेशन है आप प्ले स्टोर के अलावा आप क्या कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे भी मैंने लिंक दिया हुआ है और मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है ऑलरेडी। आपको क्या करना है, पहले इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद से आपको ओपन करना है और एक छोटा सा सेटअप जो है साइन अप के लिए हम वो करेंगे। Let's start पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर डालेंगे जो कि बैंक से लिंक है, यानी कि जैसे आप यूपीआई वगैरह ट्रांजेक्शन वगैरह यूज़ करते हो फ़ोनपे या फिर गूगल पे में, सेम नंबर आपको यहाँ डालना है। गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, एक ओटीपी आएगा, ऑटो वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद से आप क्या करोगे, इसमें लॉगिन हो जाओगे, ठीक है। सो, इसके बाद से आप देखोगे यहाँ से कुछ लोकेशन वगैरह का मांगता है तो आप अलाउ कर दीजिए और दोबारा से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। आ, उसके बाद से हमें देखिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। सबसे ऊपर ही आपको मिलेंगे ट्रांजेक्शन्स के लिए बहुत सारे ऑप्शंस, जैसे कि scan and pay, send money, bills वगैरह पे करना, फाइनेंस वगैरह मैनेज करना, तो ये सारी चीज़ें हैं। एक्सप्लोर में जब आप जाएंगे तो बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आपको मिलेंगी, जहाँ पे ग्रॉसरी आइटम्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स हो गए, मोबाइल फ़ोन का एक सेपरेट आपको मिल जाएगा, बहुत सारे आइटम्स हैं, ठीक है। उसके बाद जब नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो एक्सक्लूसिव ऑफर्स जो कि ऑन the daily basis ये चलते रहते हैं, तो आप इनको भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ से कुछ भी अगर आपको पसंद आता है तो कर सकते हैं। Top deals on electronic gadgets यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि फ़ोन पे आपका स्मार्ट टीवी एंड बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाती हैं, ठीक है। तो इन पे आप क्या कर सकते हो, इनको इस तरह से एक्सप्लोर करने के बाद अगर आपको कोई भी ऑफ़र पसंद आता है तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। ग्रॉसरी के आइटम्स पर भी आप देख सकते हो एक अच्छा खासा डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, होम पेज जो है यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करते रहना है और बहुत सारे ऑफर्स आपको देखते रहने हैं, ठीक है। तो जो भी आपको पसंद आता है उसके बाद से आप परचेज़ कर सकते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे कैटेगरीज एंड बहुत सारे आइटम्स आपको मिल जाएंगे इन सिंगल एप्लीकेशन। तो ये है it is all about Tata Neu, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक छोटा सा बेसिक सेटअप कर लेते हैं जहाँ पे हम अपनी प्रोफाइल सेट करेंगे और अपना एड्रेस वगैरह सेट करेंगे ताकि हम इजीली कुछ भी ऑर्डर करें तो वो इंस्टेंटली डिलीवर हो पाए हमारे एड्रेस पे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, अपना ये सेटअप करने के लिए, अकाउंट सेटअप करने के लिए थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि प्रोफाइल हो गया, एड्रेस हो गया, माय ऑर्डर्स हो गया, माय ट्रांजेक्शन्स हो गया, ठीक है, मैनेज सिक्योरिटी वगैरह हो गया, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ से अगर लॉक इनेबल डिसेबल करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। मैनेज सिक्योरिटी में जाके साइन आउट अगर आप करना चाहते हो तो नीचे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक प्रोफाइल सेट करेंगे जहाँ पे हम अपना नाम एक प्रॉपर डालेंगे। तो नाम यहाँ पे डाल दिया, middle name, first name, means पहले फर्स्ट नेम, फिर मिडिल नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आपको वेरीफाई कर लेना है। तो ये सारी डिटेल्स जो है मैंने ऑलरेडी डाल दी है। यहाँ से मैं एक बार इसको रेक्टिफाई कर लेता हूँ। उसके बाद से मैं क्या करूँगा, एड्रेस डालूँगा। एड्रेस पे जाने के बाद सबसे पहले आपको पिन नंबर डालना है आपको अपने एरिया का, और पिन नंबर डालने के बाद आपको जो एग्जैक्ट एड्रेस है वो डालना है, जैसे कि आपका पूरा नाम, उसके बाद से आपका हाउस नंबर, आपका near by landmark and all, okay. So this is something which you will have to put here. तो मैं यहाँ पे कुछ भी फटाफट से कर लेता हूँ, although after that I will change it. तो अभी तो मैं ऐसे ही कर लेता हूँ, ठीक है, जो बहुत जल्दी जल्दी। और इस तरह से आपको कर लेना है। एक प्रॉपर आपको एड्रेस यहाँ पे टाइप करना है अच्छे से। होम एड्रेस है या फिर आपका ऑफिस एड्रेस है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, एक एड्रेस जो है आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो हमने अभी क्या किया, एक प्रोफाइल जहाँ पे अपना नाम वगैरह सारा किया, दूसरा अपना एड्रेस वगैरह, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यूपीआई अकाउंट सेटअप कर लेते हैं। टाटा पे पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप देखेंगे कि इस तरह का कुछ ऑप्शंस आपको मिलेगा। तो हमें क्या करना है, रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपका जो फ़ोन नंबर जिसमें आपने डाला था उसमें एक एसएमएस आएगा, यानी कि हम इसको एक्टिवेट कर रहे हैं अपनी यूपीआई को।
और बहुत ही इजीली आप यूपीआई को क्या करोगे, कनेक्ट कर लोगे विद इट सेटअप। और उसके बाद से आपको लास्ट में बैंक हमें चूज़ करना है, जिस भी बैंक में आपका रजिस्टर नंबर है, तो मेरा आईसीआईसीआई में। और यहाँ से आप क्या कर सकते हो, बहुत ही इजीली हमने क्या किया, अपना यूपीआई अकाउंट भी सेटअप कर लिया है इन दिस एप्लीकेशन, ठीक है। उसके बाद आप नीचे देखोगे न्यू पास, इस तरह का कुछ ऑप्शन आपको मिलेगा जहाँ पे आपको दिख, दिखेगा न्यू कॉइन्स, ठीक है। जहाँ पे कॉइन्स जो हैं वो ज़ीरो हैं बिकॉज मैंने कोई भी शॉपिंग वगैरह नहीं करी है। तो जो भी आप शॉपिंग करोगे आपको कॉइन्स मिलेंगे और फ्यूचर शॉपिंग्स में आप उनको यूज़ कर सकते हो। ऑफ़र्स में जब आप जाओगे तो एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि बहुत सारे ऑफ़र्स आपको मिलेंगे जिनको आप फ़िल्टर कर सकते हो कैटेगरी वाइज। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज आपको आ, मिलेंगी फ़िल्टर्स बाय कैटेगरी में, और जिनको लेफ़्ट राइट स्क्रॉल करके आप जो भी एक्सप्लोर करना चाहते हैं उनको कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप होटल वगैरह बुकिंग करना चाहते हैं, कुछ परचेज़ करना चाहते हैं, आप कुछ इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स वगैरह परचेज़ करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो सपोज़ दैट आप देखना चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक पे कौन-कौन से डिस्काउंट वगैरह चल रहे हैं, तो आपको बस उस पर्टिकुलर ऑप्शन पे क्लिक करना है जो भी चीज़ आप चेकआउट करना चाहते हैं, ठीक है। सो दिस इज़ समथिंग, यहाँ से आप देख सकते हैं ट्रेंडिंग में क्या-क्या चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। जब आप ऑफर्स में क्लिक करोगे तो लेट ये ऑफर्स जो है अपडेट होते रहते हैं। And after that you will see stories, जहाँ को आप क्या, जहाँ पे क्या कर सकते हो, इनकी स्टोरीज़ वगैरह भी चेक कर सकते हो। और स्टोरीज़ में भी बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे, मींस डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज मिलेंगी। तो आप क्या कर सकते हो, इस चीज़ को भी एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा कुछ इस एप्लीकेशन के बारे में, जहाँ पे आपने जाना, हमने क्या-क्या जाना, हम समझते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में, इसका यूज़, उसको सेटअप कैसे करना है, उसमें यूपीआई सेटअप कैसे करना है, और फाइनली हम उसको प्रॉपर वे में कैसे यूज़ करेंगे, मींस कैसे एक चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे और बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। So it is all about Tata Neu. I hope you like this video. अगर स्टिल uh, आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप मुझे Comment में पूछ सकते हैं या फिर कुछ बताना चाहते हैं तो बता भी सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Have a good time.